हम भारतियों की एक बहुत पुरानी आदत होती है कि हमें खुद से ज्यादा दूसरों के कामों में इंट्रेस्ट आता है जी हम तो चलिए आज आज आपके एक ऐसी इंट्रेस्टिंग बात बताता हूँ हमारे पीम नरेंद्र मोधी के बारे में अपने अक्सर देखा होगा कि हॉलिवड इस्टाइल में उनके आस पास SPG के कमांडोज 2400 घंटे तैनात रहते हैं और उनके हाथ में एक काले रंग का ब्रिफ केस होता है अब लोगों के अंदर उक सुकता बढ़ती है कि उस ब्रिफ केस में आकर ऐसा है क्या कुछ लोगों का मानना है कि उस ब्रिफ केस के अंदर एक ऐसा बटन है जिसे अगर PMOD ने दबा दिया तो हर तरह बम फूर जाएगा लेकिन ये मातर एक अफ़वा है दरसल वो ब्रिफ केस एक बुलेट प्रूफ शील्ड है जो खुल जाती है हमले के समय जब भी सुरक्षा बलों को किसी भी खत्रे या संदिक्त गतिवीदी का अंदेशा होता है वे प्रधार मंत्री को सुरक्षित करने के लिए उस शील्ड को नीचे की और जटका देती है जिस से वाशील्ड खुल जाती है देखा जाये तो यह एक तरह से धाल का काम करती है जो कि अक्रिव विशिश्ट रक्षियों को ततकाल और अस्थाई सुरक्षा देती है इस ब्रिफ केज में एक गुप जे भी है जिसमें पिस्तॉल को रखा जाता है